तो कैसे हैं आप लोग तो फ्रेंस मैं आपको इस वडियो में बताने वाला हूँ कि case का judgment letter कैसे download करेंगे यानि कि कोई भी case किसी वेक्री से आप लड़ते हैं और आपका जो final degree वाला paper होता है यानि कि आपका case का जो degree होता है उसका final letter जो तयार होके आता है judge के माधियम से अलेडि मैंने website का open करके रखा है इस website का link आपको decision में मिल जाएंगे उस link पर क्लिक करते हैं इस website पर आजाएंगे उसके यहाँ पर आपको एक options है यानि कि आपका degree कभव था तो यहाँ पर 17 से लेकर 23 तक आपको दिया गया है उससे पहले का भी नहीं दिया गया है तो यहाँ पर 17,89 से 23 तक आपको यहाँ पर है और यहाँ पर जो भी है साल अपना select कर लेंगे पना यहां पर पर टाइब कर देंगे पर से आपका जो है judgment later मिल जाएगा ki हाँ पे computerized type किया होता है और judge का signature होता है नीचे की दरफाएंगे तो यहाँ पे देशते हैं यहाँ पे देशते हैं उनका signature है date भी यहाँ पे आपको लिखा होता है date भी लिखाऊ हुआ है कि state में judgment किया था और सरा डिटेल्स यहां पर लिखा होता है इसमें और किन से किन से आपको या केस लड़ा गया है यहां पर देखा है तो यहां पर इस तरह से जो जज्जमिन्ट है सरा डिटेल्स इससे आप पढ़ना चाहते हैं तो पढ़ सकते हैं इस सरा डिटेल्स लिखा होता है कि इस तरह से आपको final decision दिया गया है क्यों दिया गया है यह सरा details यहां पर लिखा होता है तो इस तरह से अपना judgment paper download कर सकते हैं अपने घर बैठे अपने mobile के माधियम से तो friends अगर यह वीडियों आपको पसंद आया हो तो वीडियों को लाइक किजेगा चैनल पर रहा है चलको subscribe बटन पर किलिकर करके subscribe कर दिजेगा बेल आइकन को प्रेस कर दिजेगा तकि मेरा हट वीडियों को आपको सबसे पहले मिसके